तो अभी जो है question number nine, the height to which a balloon will with hydrogen gas rises in the air varies directly as time. ठीक है, तो यहाँ पे ये जो एग्जांपल है वो डायरेक्ट वेरिएशन का है। तो हाइट जो है बलून की, बलून में क्या भरा है, हाइड्रोजन गैस भरा है। तो हाइट जो है बलून की वो वेरीज कर रहे हैं डायरेक्टली टू टाइम। ठीक है, मतलब जैसे जैसे टाइम बढ़ता है तो वैसे वैसे जो बलून है, ठीक है, जिसमें हाइड्रोजन गैस भरा है, तो जो बलून है वो ऊपर ऊपर जाता है। जैसे जैसे टाइम बीतता है वैसे वैसे वो क्या जाता है, ऊपर ऊपर जाता है। ठीक है, ये बलून। तो given below are some observation about the time corresponding height of the balloon in metre. तो यहाँ पे कुछ ऑब्जर्वेशन दिए हैं कि इतने टाइम में इतना बलून जाता है ऊपर मीटर्स तक। Find the missing term in the table. तो जो मिसिंग टर्म है वो हमें फिलअप करना है या जो ब्लैंक दिए वो फिलअप करनी है। तो देखेंगे वन बाय वन। तो यहाँ पे हमें पहले टाइम को लेंगे एक्स और हाइट ऑफ बलून जो है उसको लेंगे वाई। ठीक है, तो आगे सॉल्व करते हैं इसको। तो इसलिए यहाँ पे देखो पहले टाइम को ले लिया एक्स, जो बॉक्स में ही है, देखो ये बॉक्स में यहीं पे दिया टाइम, तो इसको ले लिया एक्स और हाइट ऑफ बलून जो इसको ले लिया वाई। तो यहाँ पे मैंने लिख लिया ये, ठीक है, let time be x, time क्या है तो एक्स है और टाइम भी एक्स और हाइट ऑफ बलून भी वाई। ठीक है, अब ये अपने को दिया, अपन ने लिया है हाइट ऑफ बलून। तो स्टार्टिंग में गिवन ही दिया है अपने को, क्या दिया है गिवन, यहाँ पे गिवन दिया है। हम्म, देखो जो हाइट है, हाइट ऑफ बलून जो है is very directly to time, मतलब हाइट का जो हमने लिया है वाई वो वेरीज करेगा डायरेक्टली टू टाइम, क्या लिया है हमने एक्स। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे लिखा y vary directly to x, तो यही लिखा हम, तो y vary directly to x. ठीक है, अब उसके बाद डेफिनेशन है, अगर वेरी डायरेक्टली करता है तो उसका क्या रहता है, रेशियो is a constant, तो इसलिए इसका रेशियो ले लिया y upon x is equal to k. K मतलब क्या, constant, k is a constant of variation. ये लिखना हर बार लिखना, क्या जहाँ भी आप स्टार्टिंग में के लिखते हैं वहाँ पे एक लाइन में लिख लेना k is a constant of variation. अब उससे ही हमें क्या बनाएंगे, y is equal to ये एक्स मल्टीप्लाई में आएगा, तो ये आएगा y is equal to k x. ठीक है, इसको नाम देना वन, क्योंकि आगे यूज़ करना है इसलिए इसको वन देना नाम। ठीक है, तो यहाँ पर इसको इक्वेशन भी बोलते हैं, इक्वेशन नंबर वन, तो नाम दिया वन इसको।
उसके बाद जो हमें वैल्यू दी है वो वैल्यू हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। देखो यहाँ पे वैल्यू जो दी है पहले फोर फोर्टी एट, दो वैल्यू दी है अपने को ये, तो इससे हम के की वैल्यू फाइंड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ऊपर की वैल्यू यक्स की है, नीचे की वैल्यू वाई की है, तो x is four, y is forty eight, तो इसलिए आप पहले से लिख लिया x is four, y is forty eight, ठीक है। तो वही आगे जो इक्वेशन है अपना उसमें यूज़ किया। देखो ये इक्वेशन है अपना, तो वन, अब इक्वेशन लिखेंगे नहीं बार बार, बार बार इक्वेशन लिखेंगे नहीं, डायरेक्ट यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो वन में देखो y कितना है, y is forty eight, forty eight ले लिया, k as it is, और x कितना है फोर है, तो यहाँ पे फोर ले लिया। तो ये फोर इधर मल्टीप्लाई में आए, इधर आएगा डिवाइड में, तो फोर्टी एट अपॉन फोर आया is equal to के। तो फोर्टी एट अगर फोर से डिवाइड किया तो फोर ट्वेल्व था और ट्वेल्व फोर था फोर्टी एट, तो इसलिए यहाँ भी आ गया ट्वेल्व, ये हो गया के, मतलब अपने को के की वैल्यू मिल गई ट्वेल्व। अब ये हम हर बार इसमें यूज़ करेंगे। तो आगे जो दिया है हमें, देखो पहले स्टार्टिंग में हमें के मिल गया ट्वेल्व, तो यहाँ पे अब हमें फाइंड करना है, अगर टाइम जो है, ठीक है, टाइम थ्री दिया है तो हाइट निकालो, टाइम मतलब यक्स दिया है थ्री, तो वाई कितना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे लिख लिया x is three, y find करना है, ठीक है। तो वही इक्वेशन यूज़ करेंगे वन वाला, तो वन अपना क्या है, y is equal to k x, ठीक है। तो वो यहाँ पे यूज़ करेंगे y, ठीक है, y is equal to k x, तो y जो है एज it is, k कितना है हमने फाइंड किया ट्वेल्व, और x मतलब कितना ये थ्री, यहाँ पे यूज़ करेंगे, थ्री यूज़ किया, तो ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, तो y कितना मिल गया अपने को thirty six, y is thirty six, ठीक है। उसके बाद अब आगे और दिया है हमने को, क्या दिया है हमें, तो ये तो हो गया थर्टी सिक्स अपना, ये हो गया थर्टी सिक्स। अब यक्स हमें फाइंड करना है, y दिया है एटी फोर, तो वो यूज़ करेंगे अभी, ठीक है। देखो यहाँ पे यक्स हमें फाइंड करना है, y कितना दिया है एटी फोर, अगेन वन, तो वन अपना क्या है, y is equal to k x है, ठीक है, y is equal to क्या है के एक्स, तो y ले लिया एटी फोर। उसके बाद के कितना है हमने फाइंड किया था ट्वेल्व, तो ट्वेल्व, उसके बाद इंटू यक्स जो है एज it is जैसा है वैसा, यक्स निकालना है ट्वेल्व मल्टीप्लाई में इधर लेके आएंगे तो ये आएगा डिवाइड में, तो eighty four upon twelve is equal to x, तो अगर ट्वेल्व को डिवाइड किया तो ट्वेल्व से एटी फोर को डिवाइड किया तो ट्वेल्व सेवन जा, तो इसलिए यक्स कितना आ गया अपना सेवन, यक्स कितना आ गया सेवन, ठीक है। उसके बाद अब हमें आगे जो दिया है तो ये मिल गई हमें वैल्यू, ये कितनी आ गई सेवन आ गई, ठीक है। उसके बाद अब ये निकालना है तो यक्स कितना है ट्वेंटी फाइव है, वाई निकालना है, तो इसलिए यहाँ पे लिखा x is twenty five, y निकालना है। Again equation y is equal to k x use करना है, तो इसको वन दिया था डायरेक्ट वन से यूज़ करेंगे तो वन इम्प्लाइज, ठीक है, एरो करके वाई, वाई निकालना है तो y as it is, k कितना है ट्वेल्व है अपने फाइंड किया था, और एक्स, एक्स कितना है ट्वेंटी फाइव यहाँ पे यूज़ किया अपन ने, तो twelve multiply twenty five is कर लेना आपने, इसका आता थ्री हंड्रेड, तो वाई कितना मिल गया थ्री हंड्रेड। उसके बाद आगे जो है देखो यहाँ पे वाई जो है हमने थ्री हंड्रेड निकाला। अब उसके बाद यक्स अपने को निकालना है, वाई दिया है one eight six zero, y है वन एट सिक्स ज़ीरो, तो यहाँ पे यूज़ करेंगे तो वाई जो है वो है वन एट सिक्स ज़ीरो, तो हाँ यहाँ पे लिख लिया, यक्स फाइंड करना है हमें, वाई गिवन है वन एट सिक्स ज़ीरो, ठीक है, और वन क्या है अपना y is equal to k x. हर बार हमें यही इक्वेशन जो यूज़ करना है इसलिए यहाँ पे नंबर दे दिया, ठीक है। तो वाई, वाई कितना है तो वाई देखो वन एट सिक्स ज़ीरो यहाँ पे ले लिया वाई। उसके बाद के कितना है, के हमने फाइंड किया ट्वेल्व, और यक्स फाइंड करना है तो यक्स एट इट, तो यक्स एज इट लिख लिया। उसके बाद ट्वेल्व जो है मल्टीप्लाई में इधर आएगा डिवाइड में, तो डिवाइड में आ गया one eight six zero upon twelve, तो आगे ट्वेल्व की वैल्यू निकाल, ट्वेल्व से अगर डिवाइड किया तो इसकी वैल्यू क्या निकलेंगी फिर, इसको अगर डिवाइड किया तो आएगा वन फाइव फाइव, ठीक है, आपने डिवाइड कर लेना, इसका आएगा वन फाइव फाइव। तो ये होगा एक्स की वैल्यू वन फाइव फाइव। तो लास्ट में जो है मतलब पूरा सॉल्व होने के बाद में लास्ट में जो अपने को बॉक्स फिलअप करना है ना, तो लास्ट में फिर बॉक्स फिलअप कर लेना इस तरह से, ठीक है। पहली वैल्यू जो है वो कितनी आ गई थर्टी सिक्स, दूसरी कितनी है सेवन, तीसरी थ्री हंड्रेड और fourth is one five five. तो इस तरह से यहाँ पे ब्लैंक करके ये जो बॉक्स है आपने कंप्लीट कर लेना, ठीक है। तो ये होगा इसका आंसर।